नमस्कार दोस्तों, BYJU'S Govt Exams Prep में आपका स्वागत है। आज की तारीख है 28 अक्टूबर 2020 और आज हम चर्चा करने जा रहे हैं द हिंदू अखबार में आए हुए प्रमुख आलेखों और एडिटोरियल्स पर, जिसके तहत प्रारंभिक परीक्षा और मुख्य परीक्षा दोनों से संबंधित अभ्यास प्रश्नों को भी हम करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का जो हमारा पहला आर्टिकल है वो पेज नंबर 7 से लिया गया है और इसका संबंध जीएस पेपर 2 में अंतर्राष्ट्रीय संबंध आईआर से है। मुख्य रूप से ये हमारा जो आलेख है वो संबंधित है गिलगित बाल्टिस्तान क्षेत्र से। गिलगित बाल्टिस्तान क्षेत्र, जिसे शॉर्ट में जीबी क्षेत्र कहा जाता है, ये हाल के समय में काफी चर्चा का विषय रहा है। वर्तमान में ये पाकिस्तान के नियंत्रण में है और पाकिस्तान द्वारा यह योजना बनाई जा रही है कि गिलगित बाल्टिस्तान क्षेत्र, जो पहले जम्मू कश्मीर रियासत का हिस्सा हुआ करता था, ठीक है, अब उसको पृथक रूप से पूर्ण प्रांत का दर्जा दिया जाए और इसको इस प्रकार से पाकिस्तान में एकीकृत कर लिया जाए। तो ये पूरा विवाद क्या है हम इसको देखेंगे। इसके तहत हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि गिलगित बाल्टिस्तान क्षेत्र है क्या, इसकी ऐतिहासिक पृष्ठभूमि क्या है, इतिहास से इसका संबंध किस प्रकार से है, भारत का इस पे क्या रुख है, पाकिस्तान इसको क्यों पूर्ण प्रांत का दर्जा देना चाहता है और साथ ही साथ इसमें चीन की क्या भूमिका है। तो यह जो क्षेत्र विवाद है इसको हम समझने की कोशिश करेंगे इस आर्टिकल के माध्यम से। तो चलिए शुरू करते हैं। संदर्भ मैंने आपको बता दिया कि पाकिस्तान सरकार यह योजना बना रही है कि गिलगित बाल्टिस्तान क्षेत्र को एक पूर्ण प्रांत का दर्जा दिया जाना चाहिए, जो पूर्ववर्ती जम्मू कश्मीर रियासत का एक हिस्सा रहा था। गिलगित बाल्टिस्तान क्षेत्र के बारे में अगर हम बात करें तो जम्मू कश्मीर के उत्तर पश्चिम में स्थित एक ये पहाड़ी क्षेत्र है जो जम्मू कश्मीर की पूर्ववर्ती रियासत का हिस्सा रहा था। लेकिन 1947 में जब कश्मीर पर पाकिस्तानी सेना ने हमला किया, उसके बाद से ही इसको पाकिस्तान में अपने नियंत्रण में ले लिया और वर्तमान में भी यह पाकिस्तान का ही हिस्सा बनने की ओर है। जब पाकिस्तान ने इसको अपने नियंत्रण में लिया तब इसको इन्होंने नाम इसका बदल के इसको उत्तरी इलाका या नॉर्दर्न एरियाज कहा गया। और ये जो नॉर्दर्न एरियाज का क्षेत्र था इसको पूर्ण रूप से पाकिस्तान में मिलाने के बजाय इस्लामाबाद ने अपने प्रत्यक्ष नियंत्रण में रखा। यानी जैसे भारत में यूटीज होती हैं उसी तरीके से इसको भी केंद्र के द्वारा नियंत्रित क्षेत्र के रूप में रखा गया।
इसको पाकिस्तान अधिकृत कश्मीर से अलग रखा गया और दोनों को अलग-अलग रख के दोनों को एकीकृत ना किया जाए, इसके लिए एक रणनीति अपनाई गई। जबकि दूसरी ओर भारत इसे जम्मू कश्मीर रियासत का हिस्सा मानता है और पीओके के समान ही गिलगित बाल्टिस्तान क्षेत्र पर भी भारत का रुख एकदम स्पष्ट है कि यह जम्मू कश्मीर का हिस्सा है और चूंकि जम्मू कश्मीर का विलय भारत में हुआ है, इसके चलते गिलगित बाल्टिस्तान क्षेत्र भी भारत का ही अभिन्न हिस्सा है। लेकिन लगातार 1947 के बाद से ही गिलगित बाल्टिस्तान क्षेत्र पर पाकिस्तान का नियंत्रण रहा है और धीरे-धीरे इसको अब पाकिस्तान में एकीकृत करने की ओर कदम बढ़ाए जा रहे हैं, जिसके तहत 2009 में पाकिस्तान सरकार द्वारा इस उत्तरी इलाके के लिए गिलगित बाल्टिस्तान सशक्तिकरण और स्वशासन आदेश लागू किया गया था और इसके बाद से ही इस क्षेत्र को गिलगित बाल्टिस्तान के रूप में जाना जाने लगा। तो गिलगित बाल्टिस्तान क्षेत्र का ये एक ब्रीफ परिचय है। अगर हम इसके इतिहास के बारे में बात करें, इसके विवाद के इतिहास को हम देखें तो उन्नीस सौ सैंतालीस में जब भारत का विभाजन होने वाला था, उस समय जम्मू कश्मीर रियासत के कुल पांच क्षेत्र थे, जिसमें जम्मू, कश्मीर घाटी, लद्दाख, गिलगित और बाल्टिस्तान क्षेत्र शामिल थे। यानी ये कुल पांच जो हैं जम्मू कश्मीर रियासत का अंग थे। इसमें ब्रिटिश भारत ने उत्तरी सीमाओं पर, जो ब्रिटिश भारत था जिसमें भारत पाकिस्तान आते थे, बांग्लादेश आते थे, उसकी उत्तरी सीमाओं पर गिलगित अवस्थित था, ठीक है, जिसमें कश्मीर के उत्तर पश्चिम क्षेत्र में, उत्तरी क्षेत्र में इसकी अवस्थिति है। इसके रणनीतिक महत्व को देखते हुए 1935 में, 1935 में अंग्रेजों ने जम्मू कश्मीर रियासत से इस क्षेत्र को 60 साल के लिए लीज पर ले लिया और वहां पर प्रशासन के लिए ब्रिटिश सेनाओं की, ब्रिटिश सैन्य अधिकारियों की नियुक्ति की। इसके तहत जो इसके प्रशासन का जो कार्य था उसको गिलगित स्काउट्स, गिलगित स्काउट्स नाम से सैन्य बलों द्वारा किया गया, जिसकी कमान अंग्रेज अधिकारियों के हाथ में थी। जब उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत को ब्रिटिश छोड़ने वाले थे, इससे पहले ही ब्रिटिश सरकार ने इस लीज को रद्द कर दिया और इस क्षेत्र को वापस जम्मू कश्मीर रियासत के महाराजा को सौंप दिया। लेकिन जब तक जम्मू कश्मीर के संबंध में अंतिम निर्णय नहीं हो जाता, तब तक ब्रिटिशों ने इस क्षेत्र की सुरक्षा व्यवस्था को बनाए रखा। यानी स्थिति क्या थी कि जो गिलगित बाल्टिस्तान जो वर्तमान नाम से जाना जाता है, यह पहले जे एंड के रियासत का हिस्सा था। 1935 में अंग्रेजों ने इसे ले लिया क्योंकि इसका रणनीतिक महत्व अधिक था, लेकिन 1947 में जब स्वतंत्रता हुई तो इसे जम्मू कश्मीर रियासत को वापस कर दिया गया, लेकिन जो इसका सुरक्षा व्यवस्था का कार्य था वो ब्रिटिशों द्वारा किया जाता रहा। अब इसी के तहत जब अक्टूबर 1947 में पाकिस्तान ने कश्मीर घाटी पर आक्रमण किया, तब गिलगित स्काउट्स जो उस समय सुरक्षा व्यवस्था देख रही थी, उसके दो ब्रिटिश अधिकारियों मेजर डब्ल्यू ए ब्राउन और कप्तान ए एस मैथिसन ने वहां के एक प्रभावशाली सूबेदार मेजर बाबर खान की मदद से विद्रोह कर दिया। अब उन्होंने किया क्या कि इस क्षेत्र में जो महाराजा ने जो गवर्नर की नियुक्ति की थी उसकी हत्या कर दी और साथ ही वहां पे जो सिख और गोरखा सैनिकों की जो टुकड़ी थी उसको भी मार दिया। यानी ये जो दो अंग्रेज थे इन्होंने विद्रोह कर दिया और इसके तहत आगे चलकर इन्होंने इस गिलगित बाल्टिस्तान क्षेत्र को पाकिस्तान में विलय की घोषणा कर दी। हालांकि इसके पहले ही जम्मू कश्मीर के महाराजा ने भारत के साथ विलय पत्र पर हस्ताक्षर कर दिए थे और जम्मू कश्मीर कानूनी तौर पर भारत का हिस्सा बन गया था। ठीक है, तो ये घटना कब की है? ये घटना है अक्टूबर 1947 की, जब जम्मू और कश्मीर भारत का हिस्सा बना। लेकिन उस समय चूंकि विद्रोह उस समय चल रहा था तो नवंबर 1947 को नवंबर 1947 को ब्रिटिश अधिकारी ने गिलगित स्काउट्स के मुख्यालय में, ठीक है, जो वहां पे सुरक्षा व्यवस्था देख रहे थे, वहां पे आधिकारिक रूप से पाकिस्तानी झंडे को फहरा दिया और ये घोषणा कर दी कि गिलगित क्षेत्र पाकिस्तान के नियंत्रण में है। उसके बाद पाकिस्तान ने इस क्षेत्र को अपने नियंत्रण में ले लिया और उसके बाद से ही यह पूरा विवाद देखने में आ रहा है, जिसमें दो ब्रिटिश अधिकारियों ने अपनी महत्वाकांक्षाओं के लिए इस क्षेत्र को पाकिस्तान को सौंप दिया है और उसके बाद से ही यह क्षेत्र लगातार पाकिस्तान के नियंत्रण में बना हुआ है। ठीक है, वर्तमान स्थिति यह है कि गिलगित बाल्टिस्तान के पास सीमित शक्तियों वाली एक विधानसभा है जो कि पाकिस्तान सरकार में कश्मीर एवं गिलगित बाल्टिस्तान मामलों के मंत्रालय के द्वारा प्रशासित की जाती है। ठीक है, तो पीओके का क्षेत्र जिसको आज़ाद कश्मीर पाकिस्तान के द्वारा कहा जाता है, उसके मामलों को देखने के लिए और गिलगित बाल्टिस्तान के मामलों को देखने के लिए अलग मंत्री की, केंद्रीय मंत्री की नियुक्ति की गई है और इसके मंत्रालय द्वारा इसके मामलों को देखा गया है। इसके अलावा इसके तहत जो वास्तविक शक्तियां हैं वो पाकिस्तान के प्रधानमंत्री की अध्यक्षता वाली परिषद में निहित हैं। अब आगे चलकर इसका ये योजना बनाई जा रही है कि गिलगित बाल्टिस्तान क्षेत्र को विलय कर लिया जाएगा पूरी तरीके से पाकिस्तान में। ठीक है, तो अगर हम देखें कि किस तरीके से 1947 के बाद से अब वर्तमान 2020 तक किस तरीके से यात्रा आगे बढ़ी है पाकिस्तान के नियंत्रण में, तो पाकिस्तान ने जब 1947 में इस पे कब्जा कर लिया तो 1970s तक, ठीक है, 1970 तक इस गिलगित क्षेत्र को लगातार कब्जा जमाए रखा, जिसमें धीरे-धीरे उन्होंने ये नीति रखी कि जो कश्मीर का जो क्षेत्र है, ठीक है, और जो गिलगित बाल्टिस्तान का क्षेत्र है, इन दोनों को पृथक कर दिया जाए। क्यों? क्योंकि जो पीओके का जो क्षेत्र है वहाँ की जो आबादी है, वहाँ की जो भाषा है, वो गिलगित बाल्टिस्तान क्षेत्र से अलग है। गिलगित बाल्टिस्तान क्षेत्र शिया बहुल क्षेत्र है। इसके अलावा वहाँ पे बहुत सारी जनजातियाँ निवास करती हैं जिनका जो साम्यता है, जिनकी जो समानता है, वो कश्मीर के साथ नहीं है। यही कारण है कि दोनों को अलग अपनाने की नीति बनाई गई। विशेष करके जब 1971 में, 1971 में जब पाकिस्तान को हार का सामना करना पड़ा, तब उसने इस गिलगित क्षेत्र को पीओके से अलग कर दिया और इसे पाकिस्तान का उत्तरी क्षेत्र या नॉर्दर्न एरियाज नाम दिया गया, जिसको प्रत्यक्ष रूप से संघ सरकार के नियंत्रण में रख दिया गया। आगे चलकर 2009 में इस क्षेत्र का नाम बदलकर गिलगित बाल्टिस्तान कर दिया गया और अभी हाल में ही 2020 में यह देखा जा रहा है कि इसके पूर्ण विलय की योजना बनाई जा रही है। ठीक है, भारत की क्या स्थिति है? तो भारत का यह कहना है कि गिलगित बाल्टिस्तान क्षेत्र पाकिस्तान ने अवैध रूप से कब्जा किया है, जिस प्रकार से उसने पीओके क्षेत्र पर कब्जा जमा जमा लिया है। ठीक है, अब भारत का यह तर्क है कि चूंकि अक्टूबर, ठीक है, याद रखिएगा, अक्टूबर 1947 में जब जम्मू कश्मीर के महाराजा ने भारत में अपने विलय को कर दिया, तो जम्मू कश्मीर के जितने क्षेत्र थे इंक्लूडिंग गिलगित बाल्टिस्तान, वो भी तकनीकी आधार पर, कानूनी आधार पर भारत का हिस्सा हो गए थे और वहां की सुरक्षा करने वाले ब्रिटिश अधिकारी, जिनका गिलगित बाल्टिस्तान की संप्रभुता को लेकर किसी भी प्रकार का कोई अधिकार नहीं था, अगर केवल और केवल वो दो व्यक्ति किसी प्रकार के विद्रोह की घोषणा करते भी हैं तो उनके विद्रोह को जो वैधानिक है वो मान्यता नहीं दी जा सकती। इसके संदर्भ में ब्रिटिश अधिकारियों की गिलगित बाल्टिस्तान क्षेत्र को स्वतंत्रता दिए जाने के संदर्भ में कोई कानूनी अधिकारिता नहीं है, इसलिए पाकिस्तान द्वारा उस पर कब्जा किया जाना पूर्ण रूप से गैर कानूनी है और कानूनी तौर पर गिलगित बाल्टिस्तान भारत का अभिन्न हिस्सा है, जिस प्रकार से पाकिस्तान अधिकृत कश्मीर भारत का अभिन्न हिस्सा है। इसके अलावा अगर संवैधानिक दृष्टिकोण से देखें तो पाकिस्तान के संविधान में गिलगित बाल्टिस्तान क्षेत्र का कहीं भी जिक्र नहीं है, जिसके कारण पाकिस्तान इसकी स्थिति को लेकर अस्पष्टता बनाए रखता है। भारतीय संसद ने उन्नीस सौ चौरानवे में इसके संदर्भ में एक प्रस्ताव भी पारित किया था और ये कहा था कि पीओके और गिलगित बाल्टिस्तान दोनों जम्मू कश्मीर के अभिन्न हिस्से हैं और चूंकि जम्मू कश्मीर भारत में विलय हुआ है, इसके चलते पीओके और गिलगित बाल्टिस्तान भी ऑटोमेटिकली, ठीक है, अपने आप ही भारत का हिस्सा हो जाते हैं। इसके संदर्भ में ब्रिटिश संसद ने भी अपने रुख को स्पष्ट किया है और ब्रिटिश संसद ने 2017 में एक प्रस्ताव पारित किया और कहा कि गिलगित बाल्टिस्तान क्षेत्र कानूनी रूप से भारत का हिस्सा है। तो इस आधार पर भारत कहता है कि गिलगित बाल्टिस्तान क्षेत्र को पाकिस्तान के द्वारा नाजायज रूप में, ठीक है, या गैर कानूनी रूप में अधिकृत किया गया है और पूर्ण प्रांत जो बनाए जाने की बातें हो रही हैं उसके चलते पाकिस्तान अपने हित को देख रहा है और इसके साथ ही चीन के भी इसमें हित जुड़े हैं, जिसके चलते यह जो मुद्दा है वह द्विपक्षीय से आगे बढ़कर त्रिपक्षीय हो जाता है। ठीक है, तो अगर पूर्ण प्रांत बनाने के निहितार्थों के बारे में चर्चा किया जाए तो वर्तमान में पाकिस्तान में चार प्रांत हैं, जिसमें बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, पंजाब और सिंध ये हैं। यदि गिलगित बाल्टिस्तान को भी प्रांत बनाया जाएगा तो ये पाकिस्तान का पांचवा प्रांत होगा। अब पाकिस्तान ये चाहता है कि हम इसको पूर्ण प्रांत का दर्जा दें ताकि हमारी कानूनी स्थिति मजबूत हो जाए। साथ ही साथ जो गिलगित बाल्टिस्तान का क्षेत्र चूंकि पीओके से जुड़ा हुआ है, इसी के चलते इसकी भौगोलिक स्थिति भी काफ़ी महत्वपूर्ण है। यही कारण है कि पाकिस्तान इसको अपने अधिकार में बनाए रखना चाहता है। अब इसके तहत भारत ने जिस प्रकार से अगस्त 2019 में जम्मू और कश्मीर का पुनर्गठन किया, पाकिस्तान भी इसके बदले के रूप में इसका जवाब देना चाहता है और गिलगित बाल्टिस्तान क्षेत्र को अपने नियंत्रण में लाना चाहता है। इसके अतिरिक्त पाकिस्तान का यह भी कहना है कि यह गिलगित बाल्टिस्तान के लोगों की इच्छा है कि उसका एकीकरण किया जाए पाकिस्तान में। साथ ही साथ जो शिया मुस्लिम हैं वो पाकिस्तान के अधिकृत कश्मीर से, पीओके क्षेत्र से चूंकि कोई समानता नहीं रखते, इसके चलते भी एकीकरण करना चाहता है पाकिस्तान।
ताकि एकीकरण के माध्यम से गिलगित बाल्टिस्तान के लोगों के असंतोष को दूर किया जा सके। अब अगर हम इसमें चीन के भूमिका के बारे में बात करें तो चीन द्वारा पाकिस्तान में जो चीन पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर, चीन पाकिस्तान आर्थिक गलियारा जो बनाया गया है, वो आर्थिक गलियारा इस इस क्षेत्र से, गिलगित बाल्टिस्तान क्षेत्र से होकर गुजरता है और भविष्य में कश्मीर को लेकर कोई तनाव हो और इससे पाकिस्तान में जो चीन ने निवेश किए हैं उनको कोई खतरा ना आ जाए, इसके चलते वो ये चाहता है कि गिलगित बाल्टिस्तान क्षेत्र पर पाकिस्तान का नियंत्रण बढ़े, चीन का भी अप्रत्यक्ष नियंत्रण बढ़े। इसके अलावा भारत ने चूंकि जम्मू कश्मीर से लद्दाख को अलग करके और उसको केंद्रीय नियंत्रण में लाकर चीन पर दबाव बढ़ा दिया है और इसके माध्यम से लगातार भारत ये कोशिश कर रहा है कि चीन ने अक्साई चीन पर जो अपना अधिकार जमा रखा है उसको लगातार चुनौती दी जाए, तो यह भी चीन पर दबाव डाल रहा है। इसके तहत भविष्य में यह भी संभावित है कि चीन और पाकिस्तान दोनों मिलकर गिलगित बल्तिस्तान और लद्दाख की ओर से भारत पर हमला करें। यह भी जो है संभावना है जिसको ध्यान में रखे जाने की जरूरत है। दूसरी तरफ जो गिलगित बाल्टिस्तान का जो क्षेत्र है वो लद्दाख और चीन के जो शिंजियांग प्रांत है उससे समीपता रखता है। यही कारण है कि चीन यह चाहता है कि जो जम्मू कश्मीर विवाद है उससे गिलगित बाल्टिस्तान क्षेत्र को डी लिंक कर दिया जाए, यानी इससे इसको अलग कर दिया जाए, इससे इसको पृथक कर दिया जाए, ताकि चीन के जो सामरिक हित हैं, चीन के जो आर्थिक हित हैं, उनको कोई आर्थिक हानि का सामना नहीं करना पड़े। ठीक है, तो बहुत सारे ऐसे हित हैं जिसके माध्यम से चीन यह कोशिश कर रहा है कि उसके हित बने रह जाएं। ठीक है, अब इसके तहत भारत को बहुत सावधानी से कार्य करने की जरूरत है, जिसके तहत भारत लगातार गिलगित बाल्टिस्तान को जम्मू कश्मीर का हिस्सा माना रहा है और इसी के अनुसार भारत को आगे कार्रवाई करने की जरूरत है। ठीक है, तो गिलगित बाल्टिस्तान क्षेत्र की क्या स्थिति है, इसके संदर्भ में भारत को क्या करना चाहिए, इसके संदर्भ में हमने कुछ बातें कही। ठीक है, चलिए अगला आर्टिकल देख लेते हैं। अगला जो हमारा आर्टिकल है वो पेज नंबर छह से लिया गया है और इसका संबंध जीएस पेपर थ्री में अर्थव्यवस्था से है। मुख्य रूप से इसका संबंध डिस्कॉम्स से है। डिस्कॉम्स क्या होते हैं? तो डिस्कॉम्स को हिंदी में कहा जाता है, ठीक है, डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज, यानी जो बिजली का, ठीक है, डिस्कॉम्स मतलब हो गई बिजली का वितरण करने वाली जो कंपनियाँ होती हैं उसको कहा जाता है डिस्कॉम्स, बिजली का वितरण करने वाली कंपनियाँ जो किसी उत्पादक, जो बिजली का उत्पादन करने वाली हों, जैसे कि मान लीजिए एनटीपीसी, एनटीपीसी ने जो है किसी थर्मल पावर प्लांट से बिजली का उत्पादन किया, उसके बाद जब उसको उपभोक्ता तक पहुंचाया जाता है तो उपभोक्ता तक पहुंचाने की कड़ी में जिन कंपनियों की भूमिका होती है उसे कहा जाता है डिस्कॉम्स, जिन्हें हिंदी में कहते हैं बिजली वितरण कंपनियां या विद्युत वितरण कंपनियां, या शॉर्ट में कहा जाता है डिस्कॉम्स मतलब डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज। किसकी डिस्ट्रीब्यूट करती हैं? तो बिजली का ये डिस्ट्रीब्यूशन करती हैं। सामान्य रूप से जो भारत में अधिकांश जो डिस्कॉम्स हैं वो सरकारी हैं, ठीक है, और सरकार द्वारा ही इसका वितरण किया जाता है। लेकिन हाल के समय में यह देखा गया है कि जो विद्युत वितरण कंपनी है, जो डिस्कॉम्स हैं, वो काफ़ी घाटे में लगातार चल रही हैं और कोविड नाइन्टीन के चलते यह समस्या और बढ़ गई है। तो यह जो लेख है वो इस बारे में बात करता है कि जो डिस्कॉम कंपनियां हैं, जो विद्युत वितरण कंपनियां हैं, उस पर कितना तनाव है, वो कितनी ज़्यादा घाटे में है और यह जो घाटा है उसको जब हमें निपटाना होगा, ठीक है, जब जो है हमें उससे निपटना होगा तो हमें क्या केवल और केवल इसका हमें लिक्विडेशन करना चाहिए, या फिर ऐसा कह सकते हैं कि क्या केवल और केवल हमें इसका वित्तीयन करने से ही हमारी समस्याएं सुलझ जाएंगी, या फिर कुछ और ऐसी बातें हैं जिनके निवारण की आवश्यकता है, तभी जो है हम जो भारत में वितरण क्षेत्र में कार्य करने वाली जो डिस्कॉम्स हैं, बिजली वितरण कंपनियां हैं, उसको हम किस तरीके से घाटे से उबार सकते हैं, इसको हमें देखे जाने की ज़रूरत है। ठीक है, तो संदर्भ मैंने आपको क्या बताया, संदर्भ मैंने आपको बता दिया कि भारतीय विद्युत क्षेत्र में जो वितरण कंपनियां हैं, जिसको डिस्कॉम्स के नाम से जाना जाता है, डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज, यह जो है गहरे तनाव में है और इसके लिए कार्य करने की ज़रूरत है। ठीक है, अगर हम इसके पृष्ठभूमि में बात करें, इसके कुछ बैकग्राउंड के बारे में बात करें, तो कोविड नाइन्टीन की जब पृष्ठभूमि थी तो भारत सरकार ने 20 लाख करोड़ का आर्थिक पैकेज दिया। इसमें नब्बे हजार करोड़ रुपए डिस्कॉम्स को दिया गया, विद्युत वितरण कंपनियों को दिया गया, जिसे बाद में बढ़ाकर एक लाख पच्चीस हजार करोड़ किया गया। ठीक है, लेकिन जो आंकड़े बताते हैं उनका ये कहना है कि वितरण कंपनियां यानी डिस्कॉम्स पर जो ऋण का बोझ है वो दो लाख सत्ताईस हजार करोड़, दो लाख सत्ताईस हजार करोड़ से अधिक है।
और केवल और केवल एक लाख पच्चीस हजार करोड़ से बात नहीं बनेगी, इसके लिए हमें काम करने की ज़रूरत है। क्यों? क्योंकि जो विद्युत की वितरण कंपनियां हैं वो विद्युत के वितरण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं, जिसके तहत एक ओर तो ठीक है वो एनटीपीसी जैसे उत्पादकों से बिजली खरीदती हैं, वहीं दूसरी ओर उसका जो वितरण है वो उपभोक्ताओं तक करती हैं। ठीक है, लेकिन ये जो पूरी व्यवस्था है इसमें डिस्कॉम्स कंपनियां में बहुत सारी सीमाएं देखी गई हैं, जिसके चलते भारतीय डिस्कॉम्स लगातार ऋणग्रस्त हैं। और जो विद्वान हैं वो ये बताते हैं कि यह जो आंकड़ा है वो दो लाख सत्ताईस हजार करोड़ तक हो सकता है। ठीक है, अगर हम इसके कारकों के बारे में बात करें कि ऐसे कौन से कारण हैं जिसके चलते डिस्कॉम्स इतना ज़्यादा घाटे में हैं, तो सबसे पहला जो सबसे प्रमुख जो कारक दिया जाता है उसे कहा जाता है A T and C losses. A T and C losses जैसे कहा जाता है समग्र तकनीकी और वाणिज्यिक हानियां। ठीक है, aggregate technical and commercial losses, aggregate technical and commercial losses, समग्र तकनीकी और वाणिज्यिक हानियां, जिसके तहत बिजली की चोरी आती है, लोग बिजली की चुराई, लोग जो है बिजली को चोरी कर लेते हैं। इसके अलावा जो उपभोक्ता हैं, जो बिजली का उपयोग करने वाले लोग हैं, वो समय पर बिजली की दरों को देते नहीं हैं, वो अपने बिजली के बिल को समय पर नहीं चुकाते। इससे जो है जो डिस्कॉम्स हैं उनको उनकी लागत वसूल नहीं हो पाती, जिससे उनको हानि का सामना करना पड़ता है। इसके अलावा जो विद्युत के क्षेत्र में जो विद्युत की दरें हैं, जो बिजली की जो दरें हैं, उसको जो निर्धारित करने का जो तरीका है उसमें हम राजनीति को देखते हैं, उसमें हम पॉलिटिसाइजेशन, राजनीतिकरण की प्रक्रिया को देखते हैं, जिसके तहत जो बिजली की कीमतें हैं उनको बाजार की आवश्यकता या बाजार की मांग के अनुसार तय नहीं किया जाता। इसके तहत बिजली दरों को सामान्यतः कम किया जाता है, जिसके चलते जो डिस्कॉम्स के जो खर्चे होते हैं, डिस्कॉम्स की जो लागत होती है, या फिर जिस लागत पर, जिस पैसे पे उन्होंने उत्पादक से उसे खरीदा होता है, वो जो है पूरा नहीं हो पाता, जिससे शुरू से ही डिस्कॉम्स लगातार घाटे में आते जाते हैं। इसके अलावा राज्य समय-समय पर जो उनके उपभोक्ता होते हैं, जैसे कि किसान हो सकते हैं और दूसरे वर्ग हो सकते हैं, उनको विद्युत के उपयोग पर वह योजनाओं की घोषणा करते हैं। वो जीरो रेट पर, शून्य दरों पर किसानों को बिजली की घोषणा करते हैं और डिस्कॉम्स से कहा जाता है कि हम जो है किसानों की जो जो लागत है किसान जो खर्च करेंगे उसका हम आपको भुगतान करेंगे। इसके तहत राज्य बिजली के उपयोग पर सब्सिडी देते हैं, लेकिन यह जो सब्सिडी होती है वो डिस्कॉम्स कंपनियों को समय पर नहीं की जाती और इसके चलते राज्य डिस्कॉम्स के संदर्भ में डिफ़ॉल्ट करते रहते हैं, लगातार जो है वो इसको चुकाते नहीं हैं, जिससे चूँकि डिस्कॉम्स कंपनियाँ राज्य पर कोई मुकदमा करने में सक्षम नहीं हो पाती, इसके चलते कंपनियों को इसकी हानि उठानी पड़ती है राज्यों के बजाय। तो राजनीतिकरण जो है वो एक बहुत बड़ी समस्या है इसके संदर्भ में। इसके तहत इसमें क्रॉस सब्सिडाइजेशन एक तकनीकी शब्द है, क्रॉस सब्सिडीकरण की प्रक्रिया भी देखी जाती है। क्रॉस सब्सिडीकरण की प्रक्रिया क्या होती है? तो इसके तहत होता क्या है कि उपभोक्ताओं का वर्गीकरण कर दिया जाता है। उपभोक्ताओं का वर्गीकरण का मतलब क्या हुआ कि जो घरेलू उपभोक्ता होगा, ठीक है, जो किसान होंगे, उनको जो है बहुत कम दरों पर, उनको जो है बहुत सस्ती दरों पर बिजली दी जाएगी और इससे जो उनको घाटा होगा, इससे जो डिस्कॉम्स को जो घाटा होगा उसकी पूर्ति की जाती है उद्योग क्षेत्र से, ठीक है। तो हो सकता है कि घरेलू क्षेत्र को दो रुपए की बिजली मिले, उद्योग को हो सकता है बाईस रुपए की बिजली मिले। तो इससे होता क्या है कि उद्योगों पर जो है दबाव, प्रेशर जो है लगातार बढ़ता जाता है, जिससे औद्योगिक क्षेत्र यह कोशिश करता है कि हम बिजली की चोरी करें या फिर कुछ ऐसे उपाय अपनाएँ कि हमें बिजली का बिल ही ना देना पड़े। तो इससे भी जो है दिक्कतें बढ़ जाती हैं, विशेष रूप से जो ए टी एंड सी जो लॉसेज हैं वो बढ़ते जाते हैं। इसके अलावा उपभोक्ताओं को कम दरों पर बिजली मिलने के बावजूद उनके द्वारा समय पर बिजली का भुगतान नहीं किया जाता और विद्युत वितरण कंपनियाँ डिस्कॉम्स भी इसमें ज़्यादा कुछ नहीं कर पाती हैं, ठीक है। यह जो पूरी समस्या है वो कोविड नाइन्टीन के दौर में और ज़्यादा भयावह हो गई है। क्यों? क्योंकि मांग तो कम हुई ही है, साथ ही साथ जो औद्योगिक गतिविधियाँ हैं वो भी गिरावट की स्थिति देखी गई है और इसके अनुपात में जो डिस्कॉम्स हैं उनके खर्च लगातार वैसे के वैसे ही हैं। यही कारण है कि इनके जो ऋण हैं उनको ध्यान देने की ज़रूरत है, ठीक है। अब इसके तहत क्या किया जाना चाहिए? तो देखिए, इसमें सबसे पहले आपको ये चीज़ याद रखनी है कि केवल और केवल अगर डिस्कॉम्स को जो उनका घाटा हुआ है उसको आप केवल उपलब्ध करा दें, वही एकमात्र विकल्प नहीं होगा। इसके तहत जो डिस्कॉम्स की जो कार्य प्रणाली है उसमें पारदर्शिता आए, उसमें उत्तरदायित्व आए, उसमें जो है प्रोफेशनलिज्म आए, इसको किए जाने की ज़रूरत है। जैसे कि जो विद्युत उत्पादक हैं, जो बिजली पैदा करते हैं, जो डिस्कॉम्स हैं, जो उन्हें उधार देती हैं और जो उपभोक्ता हैं, उन सबको साथ मिलके रणनीति बनाने की ज़रूरत है। इसके तहत घाटों को कम किया जा सके, इसके लिए कार्य करना होगा। जैसे जैसे लोगों का नवीकरणीय ऊर्जा पर विश्वास बढ़ रहा है, उस पृष्ठभूमि में विद्युत वितरण कंपनी भी विश्वास बहाली कर सकें, इसके लिए कार्य करना होगा। जिसके लिए हमें विद्युत की जो दरें हैं, बिजली की जो दरें हैं, उनको प्रतिस्पर्धी बनाना होगा और उसमें नियमितता लानी होगी ताकि डिस्कॉम्स को घाटा ना झेलना पड़े। इसके तहत राज्य सरकारों द्वारा जो सब्सिडी की घोषणा की जाती है उसको तार्किकृत की जाने की ज़रूरत है और यह जो भुगतान है, सब्सिडी जो भुगतान है, उस समय पर हो, यह भी सुनिश्चित किया जाना आवश्यक है। इसके तहत विद्युत वितरण में और विनियमन की व्यवस्था में पारदर्शिता हो सके, उत्तरदायित्व हो सके, इसको सुनिश्चित किए जाने की ज़रूरत है। विशेष रूप से कोविड नाइन्टीन के दौर में बिजली की गुणवत्ता, बिजली की वहनीयता और उसकी सतत उपलब्धता बनाई रखी जा सके, इसके लिए डिस्कॉम्स की कार्यप्रणाली में सुधार को किए जाने की आवश्यकता है। ठीक है, चलिए अब अगला आर्टिकल देख लेते हैं। अगला जो हमारा आर्टिकल है वो पेज नंबर छह से लिया गया है और इसका संबंध जीएस पेपर थ्री में अर्थव्यवस्था से है। ठीक है, संदर्भ क्या है? तो केंद्रीय सरकार, केंद्र सरकार द्वारा कोविड नाइन्टीन के दौर में जो ऋण पर मोराटोरियम लगाया गया था, ठीक है, जो लोन पर जो मोराटोरियम लगाया गया था और इसके संदर्भ में जो लोन लिए गए थे उन पर ब्याज और ब्याज पर जो ब्याज लगातार इकट्ठा हो रहा था, और यह जो मामला है जब सुप्रीम कोर्ट में गया तो अब सरकार ने ये घोषणा की है कि जिन व्यक्तियों ने, जिन एमएसएमईज ने दो करोड़ तक का ऋण लिया होगा और इस पर जो ब्याज पर जो ब्याज है, ठीक है, इंटरेस्ट ऑन इंटरेस्ट है, उसको केंद्र सरकार द्वारा वहन किया जाएगा, जिसके तहत जो इकट्ठा हुआ ब्याज है, ब्याज पर ब्याज, वो केंद्र सरकार द्वारा खुद वहन किया जाएगा और इसे उपभोक्ताओं के खाते में डाला जाएगा। यह जो मामला है वो अभी भी सुप्रीम कोर्ट में जारी है। हालांकि केंद्र सरकार ने जो ये घोषणा की है वो एक स्वागत योग्य कदम है। इसके माध्यम से उपभोक्ताओं को राहत मिलेगी। साथ ही साथ जो एमएसएमई क्षेत्र है, लघु, मध्यम और सूक्ष्म उपक्रम है, उनको भी राहत मिलेगी। ठीक है, लेकिन केवल और केवल आप ब्याज के संदर्भ में छूट दे दें, यही केवल एकमात्र उपाय नहीं है।
हमें इस संदर्भ में और भी उपाय किए जाने की ज़रूरत है, जिसके तहत एमएसएमई क्षेत्र को जो मांग की कमी देखी जा रही है, जो उसमें मंदी की स्थिति देखी जा रही है, जो उसमें रोजगार जो खत्म हुए हैं, उसके लिए सहायता किए जाने की ज़रूरत है। राज्यों को खुद कोशिश करने की ज़रूरत है कि वो अपने राजस्व को बढ़ा सकें, ताकि आगे चलकर वो खुद से राजकोषीय रूप में सहायता कर सकें। इसके तहत जो दो करोड़ की सीमा घोषित की गई है, उसमें भी लोगों को समय-समय पर इसमें समीक्षा करना होगा, ताकि इन दो करोड़ की सीमा में भी जो सबसे ज़्यादा सुभेद हैं उनको सर्वाधिक लाभ हो सके। इसके लिए सुनिश्चितता किए जाने की ज़रूरत है। ठीक है, तो चूंकि ये मामला अभी भी सुप्रीम कोर्ट में जारी है, तो इसमें देखने वाली बात होगी कि आगे इसमें किस तरीके का डेवलपमेंट होता है। विशेष रूप से कोविड नाइन्टीन के दौर में लोग जो अपनी ईएमआई वगैरह नहीं चुका पा रहे थे और ईएमआई को ना चुकाने के चलते जो मोराटोरियम घोषित किया गया था, इस मोराटोरियम से जो एनपीए बनने का खतरा पैदा हो गया है और साथ ही साथ जो ईएमआई पर जो लोन था, लोन के तहत जो ब्याज दिया जाता था और उस ब्याज पर भी जो ब्याज चढ़ रहा था, उसके संदर्भ में केवल और केवल ब्याज और ब्याज पर जो केंद्र सरकार ने घोषणा की है, अब ये देखने वाली बात होगी कि इसका ईएमआई पर, इसका ब्याज की राशि पर, इसका एनपीए पर सकारात्मक प्रभाव पड़ता है अथवा नहीं। ठीक है, चलिए अब अगला आर्टिकल देख लेते हैं। अगला जो हमारा आर्टिकल है वो फ्रंट पेज, पेज नंबर एक से लिया गया है और इसका संबंध जीएस पेपर टू में अंतर्राष्ट्रीय संबंधों आईआर से है। तो यह हमारा संबंधित है भारत और अमेरिका, यूएस और इंडिया टू प्लस टू वार्ता से। टू प्लस टू वार्ता जो है वो सत्ताईस अक्टूबर यानी कल ही संपन्न हुई है। इसके संदर्भ में हमने तेईस अक्टूबर, ठीक है, दो हज़ार बीस, याद रखिएगा तेईस अक्टूबर दो हज़ार बीस को जो हमने डीएनए लिया था उसमें हमने इसकी काफ़ी व्यापक कवरेज की थी, तो आप उसको इसमें देख सकते हैं कि इसमें कौन-कौन सी महत्वपूर्ण बातें हैं। इसके तहत हमने बेका की भी चर्चा की थी जो कल साइन किया गया है, ठीक है, basic exchange corporation agreement, बेका क्या होता है। इसके अलावा यूएस के साथ साइन किए गए दूसरे मूलभूत समझौते कौन-कौन से हैं, जिसमें हमने बात की थी जीएसओ मियाँ के बारे में, हमने बात की थी आईएसए के बारे में, हमने बात की थी लिमोवा के बारे में, ठीक है। इसके अलावा हमने बात की थी कोम कासा के बारे में। ये सारे के सारे क्या होते हैं, टू प्लस टू एग्रीमेंट में यूएस क्या चाहता है, भारत की इसमें क्या भूमिका होनी चाहिए, ठीक है, इसमें चीन की क्या भूमिका है, इसके क्या सामरिक निहितार्थ हैं, इस सब पे हमने काफ़ी विस्तार से चर्चा कर रखी है। तो 23 जून 2020 का, सॉरी 23 अक्टूबर 2020 का आपको जो डीएनए है वो ज़रूर देखना चाहिए। इसके तहत हम कुछ महत्वपूर्ण बातों की चर्चा कर लेते हैं जो कल एग्रीमेंट्स वगैरह साइन किए गए हैं। ठीक है, बेका वगैरह की चर्चा 23 अक्टूबर 2020 के डीएनए में की गई है, तो आपको उसको जरूर देखना चाहिए। ठीक है, तो संदर्भ मैंने आपको बताया कि भारत और अमेरिका के मध्य टू प्लस टू वार्ता का समापन हो गया है और दोनों देशों ने हिंद प्रशांत क्षेत्र में सहयोग को बढ़ाने, लोकतंत्र को बढ़ाने, विधि के शासन की स्थापना, पारदर्शिता, फ्रीडम ऑफ नेविगेशन यानी जहाजों के आवागमन को बढ़ावा देने के साथ ही खुले और समृद्ध इंडो पैसिफिक क्षेत्र पर बल दिया है। ठीक है, इसके तहत अमेरिकी विदेश मंत्री द्वारा चीनी कम्युनिस्ट पार्टी सीपीसी को लोकतंत्र का शत्रु बताया गया और इसके लिए भारत से अपील की गई कि वो इसमें सहयोग करे। साथ ही साथ अमेरिका ने घोषणा की है कि भारत को अगर कोई संप्रभुता की रक्षा से संबंधित कोई प्रश्न आता है, ठीक है, भारत को अगर आक्रामकता का सामना करना पड़ता है अप्रत्यक्ष रूप से चीन के द्वारा, तो इसमें अमेरिका द्वारा सहयोग किया जाएगा और वर्तमान चीन सीमा विवाद की पृष्ठभूमि में इसकी काफी महत्ता कही जा सकती है। इसके तहत बेका एग्रीमेंट को साइन किया गया है, जो मुख्य रूप से भौगोलिक सूचनाओं के आदान प्रदान को सहज बनाता है। साथ ही साथ दूसरे समझौतों को भी हस्ताक्षरित किया गया है, जैसे कि अर्थ ऑब्जर्वेशन और पृथ्वी विज्ञान क्षेत्र में तकनीकी सहयोग पर मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन करना, परमाणु ऊर्जा भागीदारी में सहयोग पर भी समझौता ज्ञापन हस्ताक्षरित किया जाना, कस्टम डेटा के स्वचालित इलेक्ट्रॉनिक आदान प्रदान को बढ़ावा और पारंपरिक भारतीय चिकित्सा क्षेत्र में, ठीक है, मेडिसिन क्षेत्र में सहयोग को बढ़ावा देने के लिए काम करना। ठीक है, तो ये कुछ ऐसी बातें हैं जिसके बारे में इसको साइन किया गया है जो आपको ध्यान देना चाहिए। ठीक है, इसके अलावा एक और आर्टिकल देख लेते हैं जो हमारा संबंधित है पेज नंबर एक से, और यह संबंधित है जीएस पेपर टू में पॉलिटी से। ठीक है, तो जीएस पेपर टू में इसका संबंध पॉलिटी से है और पॉलिटी के तहत आपको यह चीज याद रखनी है। यह जो हमारा आर्टिकल है, यह जो हमारा आर्टिकल है यह संबंधित है जीएस पेपर टू पॉलिटी से, पेज नंबर एक से इसे लिया गया है और मुख्य रूप से मुख्य रूप से यह संबंधित है जम्मू और कश्मीर से। तो इसके संदर्भ को हम देख लेते हैं। तो संदर्भ क्या है कि जम्मू कश्मीर में भूमि संबंधी कानूनों में परिवर्तन किया गया है और इसके तहत अब बाहरी लोग जो आउटसाइडर्स हैं वो भी अब भूमि खरीद सकते हैं। तो जैसा कि आपको पता होगा कि अगस्त 2019 में जम्मू और कश्मीर में, ठीक है, जम्मू और कश्मीर का जब पुनर्गठन किया गया उसके बाद से ही इसमें बहुत सारे परिवर्तन किए गए हैं और अब इसमें भूमि संबंधी कानूनों में भी परिवर्तन किया गया है, जिसके तहत अब जम्मू कश्मीर क्षेत्र में जो लैंड राइट्स थे, जो भूमि संबंधी अधिकार थे, उसमें जो permanent citizens of Jammu Kashmir, Jammu Kashmir के स्थायी नागरिकों का जो एकाधिकार था, अब उसको समाप्त कर दिया गया है। अब बाहरी लोग, आउटसाइडर, दूसरे प्रांत के लोग भी जम्मू कश्मीर में लैंड भूमि खरीद सकते हैं, जिससे आगे चलकर यह कहा जा रहा है कि भूमि में निवेश हो पाना संभव होगा। हालांकि जो कृषि भूमि है उसको गैर कृषि प्रयोगों के लिए खरीदा नहीं जा सकेगा। ठीक है, एग्रीकल्चरल लैंड को सुरक्षित करने के लिए भी प्रावधान किए गए हैं। इसके तहत भूमि के हस्तांतरण को भी संभव बनाया गया है, जिसमें यदि जम्मू कश्मीर में स्वास्थ्य सुविधाओं का विकास करना है, यदि जम्मू कश्मीर में विशेषीकृत शिक्षा, हायर एजुकेशन, सीनियर सेकेंडरी से संबंध में बढ़ावा देना है, तो इसके लिए भूमि को हस्तांतरित किया जा सकता है। साथ ही साथ जम्मू कश्मीर क्षेत्र में शांति व्यवस्था को बढ़ावा देने के लिए और आतंकवादी गतिविधियों से निपटने के लिए कॉर्प्स कमांडर स्तर के और उससे उच्च स्तर के अधिकारी अब किसी क्षेत्र को रणनीतिक क्षेत्र, स्ट्रेटेजिक एरिया घोषित कर सकते हैं, ताकि वहां पे आतंकवादी कार्रवाई के संदर्भ में बेहतर कार्रवाई की जा सके। ठीक है, तो पहली बात तो ये कि भूमि संबंधी प्रावधान और दूसरा शांति व्यवस्था को बढ़ावा देने के लिए प्रावधान किए गए हैं जो काफी महत्वपूर्ण है। ठीक है, चलिए अगला आर्टिकल देख लेते हैं। अगला जो हमारा आर्टिकल है वो पेज नंबर सात से लिया गया है और इसका संबंध जीएस पेपर टू में आईआर से है। तो संदर्भ क्या है? तो भारत के विदेश सचिव हर्षवर्धन श्रृंगला और chief of army staff general Manoj Naravane की म्यांमार यात्रा हुई है और भारत के लिए म्यांमार दक्षिण एशिया को, साउथ एशिया को दक्षिण पूर्व एशिया से जोड़ने का एक महत्वपूर्ण माध्यम है। साथ ही साथ साउथ ईस्ट एशिया, दक्षिण पूर्व एशिया के जो दस देशों का संगठन है ASEAN, association of South East Asian nation, association of South East Asian nation, दक्षिण पूर्वी एशियाई देशों का संगठन, इस तक पहुंच का भी महत्वपूर्ण माध्यम है। क्यों? क्योंकि म्यांमार भी इसका एक सदस्य है। यही कारण है लगातार म्यांमार से संबंधों को बढ़ावा दिया जा रहा है। इसके तहत भारत ने म्यांमार के संदर्भ में उसके आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप ना करने की नीति को अपनाया है, जिसके तहत 1990 के बाद से ही म्यांमार में चाहे सैन्य शासन रहा हो, मिलिट्री जुंटा का शासन रहा हो, या फिर वर्तमान में लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था रही हो, दोनों के साथ भारत ने सहयोग किया। इसके तहत मिलिट्री सरकार जो बनी उसके साथ भी भारत ने सहयोग को बढ़ावा दिया और वर्तमान में जो आंग सांग सूकी की जो लोकतांत्रिक सरकार है उसको भी भारत समर्थन दे रहा है। म्यांमार के दृष्टिकोण से देखें तो म्यांमार चीन पर अपनी पूर्ण निर्भरता नहीं रखना चाहता और इसके लिए भी वो भारत का समर्थन करता है ताकि चीन पर अपनी निर्भरता कम की जा सके। हाल के सालों में दोनों ने साझेदारी को मजबूत करने के लिए बहुत सारे कदम उठाए हैं, जैसे कि भारत ने म्यांमार में अपनी दूतावास के अधिकारियों की संख्या को बढ़ाया है। इसके तहत, इसके अतिरिक्त भारत म्यांमार में पेट्रोलियम रिफाइनरी की स्थापना कर रहा है 6 बिलियन डॉलर के निवेश से। इसके अलावा दोनों देशों के मध्य सीमा क्षेत्र पर सहयोग भी हुआ है, जिसमें दोनों देश ये कोशिश करते हैं कि उनकी भूमि का उपयोग एक दूसरे के खिलाफ ना किया जाए। विशेषकर जो रोहिंग्या शरणार्थी हैं, जो म्यांमार से विस्थापित हुए शरणार्थी हैं, उनके मुद्दे को लेकर भी सहयोग किया जा रहा है। हालांकि ये सारे के सारे जो मुद्दे हैं, इसमें भारत द्वारा और अधिक सक्रिय भागीदारी की आवश्यकता है, ठीक है, ताकि दोनों देशों के बीच जो संबंध है वो और बेहतर हो सके। तो हाल के समय में इसमें तेजी जरूर आई है, लेकिन इसको आपको और बढ़ावा दिए जाने की जरूरत है, तभी इसको आप और बेहतर कर सकेंगे, ठीक है। चलिए अब कुछ प्रीलिम्स प्रैक्टिस क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्नलिखित कथनों में से सत्य कथन कथनों की पहचान करें। गैर कानूनी गतिविधि निवारण अधिनियम 1967, जिसको शॉर्ट में कहा जाता है यूएपीए, अनलॉफुल, ठीक है, अनलॉफुल एक्ट को जो निवारित करने के लिए, ठीक है, अनलॉफुल एक्ट को प्रिवेंट करने के लिए जो अधिनियम है वो भारत में आतंकी कार्रवाइयों से निपटने का प्राथमिक कानून है। इस कानून के अंतर्गत केवल संगठनों को ही आतंकी संगठन के रूप में चिन्हित किया जा सकता है, ठीक है। सत्य कथन पहचानना है, केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, कि ना तो एक ना ही दो। तो इसमें पहला कथन तो सही है, दूसरा गलत है, तो उत्तर हो जाएगा हमारा ए, केवल एक। तो यूएपीए, ठीक है, जिसको कहा जाता है अनलॉफुल एक्टिविटीज प्रिवेंशन एक्ट, ठीक है, अनलॉफुल एक्टिविटी प्रिवेंशन एक्ट, गैर कानूनी गतिविधि निवारण अधिनियम 1967, इसके तहत अभी जो पिछले साल अगस्त में जो संशोधन किए गए, तो अगस्त 2019 के संशोधनों के माध्यम से अब किसी संगठन और साथ ही साथ किसी व्यक्ति को भी आतंकवादी घोषित किया जा सकता है। और इसके माध्यम से भारत ने पाकिस्तान में निवासित कई व्यक्तियों को आतंकवादी घोषित किया है। इसके तहत, ठीक है, छोटा शकील, दाऊद इब्राहिम, इकबाल भटकल आदि शामिल हैं और अभी वर्तमान में 18 और लोगों को पाकिस्तान में रहने वाले लोगों को आतंकवादी घोषित किया गया है। ठीक है, दूसरा क्वेश्चन देख लेते हैं। प्रधानमंत्री स्वनिधि स्कीम की विशेषताओं के संदर्भ में दिए गए कथनों में से सत्य कथन कथनों की पहचान करें। इसके माध्यम से कोविड 19 लॉकडाउन से बुरी तरह प्रभावित हुए स्ट्रीट वेंडर्स को अपनी आजीविका दोबारा शुरू करने के लिए वहनीय, कार्यशील, पूंजीगत ऋण सहायता प्रदान की जाती है। इसे आत्मनिर्भर भारत पहल के अंतर्गत प्रारंभ किया गया है। इसका कार्यान्वयन आवासन व शहरी मामले मंत्रालय द्वारा किया जाता है। केवल एक, केवल एक और दो, केवल तीन कि एक, दो और तीन। तो पीएम स्वनिधि स्कीम के संदर्भ में तीनों के तीनों जो कथन हैं वो सत्य हैं, तो उत्तर हो जाएगा हमारा डी, एक, दो और तीन। तो आज के संदर्भ में यह खबर आई है जिसमें प्रधानमंत्री द्वारा जो पीएम स्वनिधि स्कीम, ठीक है, पीएम स्वनिधि स्कीम जिसको कहा जाता है पीएम स्ट्रीट वेंडर्स आत्मनिर्भर निधि, पीएम स्ट्रीट वेंडर्स आत्मनिर्भर निधि, इसके तहत जो स्ट्रीट वेंडर्स ने जो ऋण दिया है वो समय पर चुकाया है और इसके लिए प्रधानमंत्री ने उनकी प्रशंसा भी की है। ठीक है, तो पीएम स्वनिधि योजना कोविड 19 महामारी के मद्देनजर सरकार द्वारा आत्मनिर्भर भारत के तहत घोषित आर्थिक पैकेज का हिस्सा है। यह योजना स्ट्रीट वेंडर्स के लिए है जिनको एक साल में दस हजार रुपए तक का पूंजीगत ऋण दिया जाएगा, जिसके माध्यम से जो 50 लाख स्ट्रीट वेंडर्स हैं वो लॉकडाउन के बाद फिर से अपना काम शुरू कर सकें। इसके लिए उनको आर्थिक सहायता प्रदान करना इस योजना का उद्देश्य है। इसके लिए आवेदकों को कोई भी जमानत या कोलेक्ट्रल देने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, जिसके तहत उनको पूंजी को चुकाने के लिए एक साल का समय दिया जाएगा और इसमें वो मासिक किस्तों के माध्यम से ऋण का भुगतान कर सकते हैं। यदि वो समय पर भुगतान देते हैं तो उनको ब्याज की सब्सिडी भी दी जाएगी जो उनके सीधे बैंक खाते में होगी। यदि वो जल्दी पैसा चुका देते हैं तब कोई जुर्माना भी नहीं दिया जाएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। नीचे दिए गए कथनों में से सत्य कथन कथनों की पहचान करें। हारपून मिसाइल मुख्य रूप से एक एंटी शिप मिसाइल है। इसे एयरक्राफ्ट से जहाज की सतह, पनडुब्बी और तटीय रक्षा उपकरणों के माध्यम से छोड़ा जा सकता है। इसका विकास भारतीय नौसेना द्वारा स्वदेशी रूप में किया गया है। तो इसमें पहला और दूसरा कथन सत्य है, तीसरा गलत है, तो उत्तर हो जाएगा हमारा बी, केवल एक और दो। तो हारपून मिसाइल अमेरिका द्वारा विकसित एक मिसाइल है और हाल में ही अमेरिका और ताइवान के मध्य संबंध बढ़ रहे हैं, जिसमें अमेरिका ने ताइवान को लगभग ढाई बिलियन डॉलर के डिफेंस मिसाइल सिस्टम दिए हैं, जिसमें हारपून का मिसाइल सिस्टम महत्वपूर्ण है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। वार्षिक आधार पर प्रकाशित की जाने वाली रिपोर्ट राज्यों का वित्त बजट अध्ययन report, state finances a study of budgets निम्नलिखित में से किस संस्था या मंत्रालय द्वारा जारी की जाती है? वित्त मंत्रालय, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, नीति आयोग, राज्य वित्त विभाग। तो ये जो रिपोर्ट है वो आरबीआई द्वारा जारी की जाती है और अभी हाल में ही इसको जारी किया गया है, जिसके माध्यम से आरबीआई ने यह आशंका जाहिर की है कि जो कोविड नाइन्टीन का जो प्रभाव है वो राज्यों के फिस्कल कंसोलिडेशन या राज्यों का जो राजकोषीय समेकन है, जिसके तहत राज्यों ने घाटे को कम करने के लिए प्रयास किए थे, अब कोविड नाइन्टीन काल में राज्यों का घाटा फिर से बढ़ सकता है, जिसके लिए और प्रयास किए जाने की जरूरत है। ठीक है, लास्ट ईयर का एक क्वेश्चन देख लेते हैं 2020 का। निम्नलिखित में से कौन सा कथन औद्योगिक क्रांति के द्वारा 19वीं शताब्दी के पूर्वार्ध में भारत पर पड़े प्रभाव की सही व्याख्या करता है? भारतीय दस्तकारी उद्योग नष्ट हो गए थे। भारत के वस्त्र उद्योग में मशीनों का बड़ी संख्या में प्रवेश हुआ था। देश के अनेक भागों में रेलवे लाइनें बिछाई गई थी। ब्रिटिश उत्पादन के आयात पर भारी शुल्क लगाया गया था। तो औद्योगिक क्रांति में 19वीं शताब्दी का पूर्वार्ध यानी 1800 से लेकर 1850 का काल, इसके काल में भारतीय दस्तकारी उद्योग बड़े पैमाने पर नष्ट हुए, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा हमारा ए। ठीक है, चलिए अब कुछ मेंस प्रैक्टिस क्वेश्चन देख लेते हैं। हाल ही में चर्चा में रहा गिलगित बाल्टिस्तान क्षेत्र विवाद क्या है? गिलगित बाल्टिस्तान क्षेत्र विवाद की ऐतिहासिक पृष्ठभूमि को स्पष्ट करते हुए भारत, पाकिस्तान और चीन की भूमिका पर भी यथोचित उदाहरणों के माध्यम से प्रकाश डालिए। दो सौ, दो सौ पचास शब्द, पंद्रह अंक। भारतीय विद्युत वितरण कंपनियां डिस्कॉम्स अपने अतीत की तुलना में वर्तमान में अधिक तनावग्रस्त हैं, जिनके निवारण के लिए अनेक उपायों को अपनाए जाने की आवश्यकता है। चर्चा करें। 250 शब्द, 15 अंक। तो आज की चर्चा के माध्यम से ये दोनों क्वेश्चन आप लिखने का प्रयास कर सकते हैं। तो BYJU's Govt Exams Prep के इस वीडियो में हमने ये कोशिश की कि The Hindu Newspaper के पीटी और मेंस दोनों के दृष्टिकोणों से हम कुछ महत्वपूर्ण टॉपिक्स को आपके समक्ष रख सकें। यदि आपको हमारे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो अधिक से अधिक लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। तो चलिए आज की क्लास में फिलहाल इतना ही। तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you.